चौदह या पंद्रह साल की उम्र रही होगी जब ये एक प्यार का नगमा है वाला गाना सुना था। तो ना तो गाना सुनने की या कविता सुनने की समझ नहीं थी, मतलब जितनी अब है उससे भी कम थी। और, और ये आध्यात्मिक गाना था, आध्यात्मिक पंक्तियां थी, तो शायद समझ में तो कुछ नहीं आता था, पर इस गाने के दीवाने हो गए थे और बड़ी कोशिश करते थे गाने की। पर कई लोगों ने जब डांटा किया तुम गाया मत करो, तब से फिर थोड़ा ध्यान रखना पड़ा। <laughs> लेकिन इसका मतलब क्या है कि अगर ईश्वर से जुड़ी हुई और जीवन की फिलॉसफी से जुड़ी हुई कोई शब्दावली होती हो तो वो ना समझ इंसानों को भी छूती है। ये इस बात का एक ये। और मेरे को साढ़े छः बजे आना था और मैं एटा में था, तो मैंने अपना राज जी से कहा कि भाई किसी भी हालत में साढ़े सात से पौने आठ से पहले नहीं आ पाऊंगा। तो इन्होंने कुछ इस अंदाज से कहा कि ठीक है, जैसे कि आना हो तो आ जाना, न मत आना। <laughs> तो वो बड़ी चुभ गई बात मेरे को। तो जिला योजना का एक बजट पास करना होता है, उससे पहले कार्यक्रम तो सही, आज, आज हमारा स्थापना सरकार का चौथा साल का जन्मदिन है, तो ज़्यादा से ज़्यादा दो सौ ढाई सौ करोड़ का बजट होगा। मैंने भी भगवान की कृपा से फटाफट एक घंटे में पास करके सवा तीन बजे गाड़ी में बैठ गया। और मैंने कहा भाई अगर आज इतने बड़े पंडित और इतने बड़े आचार्य, इतना बड़ा कार्यक्रम यहाँ होना है तो भाई मेरे को भी स्वागत में खड़े होना चाहिए। बस एक थोड़ा सा दुर्भाग्य हो गया कि मैं बार बार फोन करके पूछ रहा था कि मैं अभी आ जाऊं, बोले नहीं अभी मत आओ। भाई सच बोल रहा हूँ या झूठ बोल रहा हूँ बता दो, ठीक है। और कपड़े वपड़े पहन के तैयार फर्स्ट क्लास, आप देख ही रहे हो, हैं? हाँ, तो मैंने यहाँ तक कहा रास्ते में कि मैं ठीक साढ़े छः बजे पहुँच जाऊँगा, अगर चाय का अरेंजमेंट हो तो ठीक है, नहीं घर से थर्मस में मंगा लूँगा। इन्होंने कहा नहीं नहीं साहब चाय का अरेंजमेंट रहेगा, लेकिन फिर इन्होंने मना कर दिया टाइम पे मत आओ। अब गलती ये हुई कि इन्होंने तो मना किया, जब मैं यहाँ आया तो पवन गुरुजी दरवाजे पे खड़े थे, तो मेरे को बड़ा अफसोस हुआ कि ये तो स्वागत करने की जिम्मेदारी हमारी थी। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को इस सांझ के लिए, बहुत बहुत शुभकामनाएं।
नमन है सर आपको, कमाल की सरलता, कमाल की सादगी, कमाल की विनम्रता, सलाम करते हैं सर आपको। और वाकई आप जैसी शख्सियतें ही हैं जो निरंतर हमारा इस तरह से उत्साहवर्धन करते हैं, तभी ऐसे आयोजन संभव हो पाते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आदरणीय, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और आदरणीय पवन गुरु जी जो हैं वो कुछ कहना चाहते हैं संतोष आनंद जी के लिए, तो वाकई ये बहुत ही सुखद पल होगा हम सभी के लिए। वो कह रहे थे कि कुछ सेकंड्स में मैं अपनी बात रखना चाह रहा हूं, तो मैं चाहूंगी कि जोरदार तालियों से हम उनका स्वागत और अभिनंदन करें आदरणीय पवन जी।
जिंदगी में बहुत कम ऐसे मौके होते हैं जब मेरे जैसा संकोची व्यक्ति व्यक्ति कुछ मांग पाता है। आज मैंने मांगने की धृष्टता की और इसलिए धृष्टता कह रहा हूँ उसे क्योंकि आयोजक अपने एक रनडाउन से चलते हैं और उसमें इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, लेकिन मैं अपने आप को रोक नहीं पा रहा हूँ। पहले कुछ सेकंड्स में मैं सिर्फ एक घटना का उल्लेख करूँगा जिससे ये हमें पता चले कि जो शख्स हमारे आज मेहमान हैं, हम सब मंच के लोग, यहीं के लोग, वह शख्स हमारे मेहमान, अंतर्राष्ट्रीय स्तर के मेहमान आज ghaziabad पधारे हैं। आयोजक मंडल को बहुत बहुत धन्यवाद भी मैं देना चाहता हूं, प्रणाम करना चाहता हूं उनको यहाँ बुलाने के लिए। तो दो ऐसे वाक़ये हैं, मंच पे मैं था, आदरणीय की यानी आदरणीय श्री संतोष आनंद जी मुझसे मिलने, इतनी बड़ी शख्सियत चुपचाप चोर दरवाजे से चले आए। यह सिविल लाइंस में एक ऑडिटोरियम है, शाह ऑडिटोरियम, ये वहाँ का किस्सा है। आए, सुन के चले गए। दूसरी बात, मैं चूंकि बहुत शॉर्ट में कह रहा हूँ, दूसरी बात, दिल्ली का hindi bhawan, और इत्तेफाक आज भी ऐसा कि हम दोनों साथ हुए तो फिर hindi bhawan ghaziabad का। तो आदरणीय को एक बड़ा सम्मान दिया जाना था। आदरणीय कलाकार हैं और ये दिमाग के कलाकार नहीं, दिल के कलाकार हैं, भाव प्रधान हैं और अपने भावों के लिए अड़ जाता है कलाकार। बोले कि नहीं, मैं तो गुरुजी को ऊपर बुलाऊंगा और वो उन्हीं के साथ, उन्हीं से अवार्ड लूंगा। ये मेरे लिए एक ब-, बहुत अजीब सी बात थी और बहुत बड़ी बात थी, किसी के भी लिए ये बहुत बड़ी बात होगी। खैर, मैं गया, बातें होती रही, न जाने ऐसा क्या भाव हुआ कि जिस गाने से मैंने गाना शुरू किया था, एक प्यार का नगमा है, उसकी बात हुई, मैं स्वयं को रोक नहीं सका और गा उठा। हॉल में खचाखच भरा था हॉल, और लगभग हर व्यक्ति के रोंगटे खड़े थे और आंखों में आंसू थे। मेरे गीत के लिए नहीं, श्री संतोष आनंद जी के लिए।
बस एक लाइन कहना चाहता हूं। हजारों, और ये मैंने अभी अभी बैठे जब उनके बगल में बैठा कुछ बात कर रहा था, उन्होंने एक ऐसी बात कही मेरे से कि फिर से मन बड़ा भाव से भर गया। तो मैंने दो पंक्तियां लिखी, दो मतलब दो। हजारों बातें सुनी होंगी तुमने, हजारों बातें सुनी होंगी तुमने, मेरा एक बात कहने का मन है। हजारों बातें सुनी होंगी तुमने, मेरा एक बात कहने का मन है, संतोष में ही आनंद है। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद।
क्या बात, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आदरणीय। और वाकई आपके भीतर से, मन से सच्चे एहसास और जज्बात जो संतोष आनंद जी के लिए आप महसूस करते हैं हमेशा, वो यहाँ पर आपने सभी के सामने रखे। बहुत बहुत धन्यवाद। और अब जो है <clears throat> हम कवि सम्मेलन की ओर बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले जो है उत्थान समिति की ओर से सभी अ, हमारे जितने भी काव्य कवि जगत के पुरोधा हैं, व्यक्तित्व यहाँ पर हैं, उन सभी का अभिनंदन स्वागत जो है स्मृति चिन्ह दे करके किया जाएगा। उसके लिए मैं आमंत्रण दूंगी कि हमारे आदरणीय अतुल सर, प्लीज सर एक बार फिर से मंच पर आएं आप, आपसे विनम्र आग्रह है। आशा श-, मैम आप भी प्लीज़ मंच पर आएं, आपसे विनम्र आग्रह है कि मंच पर आएं और, अ, इन कवि-, कवियों का सभी का प्रोत्साहन करके उनका अभिनंदन और स्वागत करके, क्योंकि ये लोग जो रच रहे हैं, ये लोग जो कह रहे हैं, वो अभूतपूर्व है। फिर से आ जाइए। सभी कवियों का अभिनंदन और स्वागत करने के लिए मेरा आपसे आग्रह है कि आप भी आएं। और, और जो बच्चे इस कार्य में सहयोग कर रहे हैं उनसे निवेदन है कि थोड़ा तत्परता दिखाएं, क्योंकि बस अब हम सब उस मूड में हैं कि बस जल्दी से कविताओं का आनंद लिया जाए, कविताओं की तरफ बढ़ें हम सभी उसी मा- जी। तो सबसे पहले जो है आदरणीय संतोष आनंद जी, दादा संतोष आनंद जी को जो है स्मृति चिन्ह दे करके एक छोटी सी भेंट उत्थान समिति की ओर से कि वो आए, अपना बेशकीमती समय हमारे लिए निकाल करके आए, उनकी इतनी तमाम व्यस्तताओं के बावजूद। और, और उनके सबसे बड़ी बात यह है कि इस समय भी जिस तरह से उनका हौसला, उनका जज्बा हम सभी के लिए एक प्रेरणा है। तो आप जो है मूक नहीं बने रहिए, आप भी अपने उद्गार व्यक्त कीजिए और आपके उद्गार आपकी तालियों के माध्यम से व्यक्त होंगे। आदरणीय संतोष आनंद दादाजी, जिन्होंने एक पूरा अपना समय जो है साहित्य साधना को दिया। और अब आदरणीय डॉक्टर कुंवर बेचैन जी को उत्थान समिति की ओर से अभिनंदन और स्वागत किया जा रहा है, ये पटका पहना करके और साथ में स्मृति चिन्ह दे करके।
आदरणीय कुंवर, डॉक्टर कुंवर बेचैन सर, जिनसे हम सबने बहुत कुछ सीखा है, बहुत कुछ जाना है। आदरणीय विजेंद्र परवाज सर को अब अभिनंदन और स्वागत करने के लिए मैं आमंत्रित कर रही हूँ उत्थान समिति की टीम को कि आप सब, सत्येंद्र जी आप भी सामने आ जाएं और ब-, बबीता जी आप भी आ जाएं। देखिए ये कैमरे जो है ना, इतने सारे तस्वीरें आएंगी आपकी इसमें, और भाई संचालक की भी खींच लिया करो कभी कभी प्लीज। हाँ जी, और बबीता जी से आग्रह है कि मुमताज नसीम जी को और आशा मैम आप भी सहयोग करेंगी, आशा मैम प्लीज आएं और स्मृति चिन्ह दे करके मुमताज नसीम जी को और मैचिंग का दुपट्टा दिया जा रहा है। ये बड़ी बात है, ये बहुत बड़ी बात है। महिलाओं का आधा समय तो मैचिंग बैठाने में ही चला जाता है कपड़ों के। हाँ जी, और अब जो है कमान जो थामेंगे अपने हाथों में, अद्भुत वक्ता, कमाल के कुशल वक्ता जो हैं, जिनसे हम बहुत सीखते हैं, मैं बहुत सीखती हूँ, डॉक्टर प्रवीण शुक्ल जी के का अभिनंदन और स्वागत जो है उत्थान समिति की ओर से किया जा रहा है। और जो सबका सम्मान करवा रहे थे आदरणीय राज कौशिक सर, ये मुझे बहुत अच्छी बात लगती है उनकी कि वो सबके साथ घुल मिल जाते हैं, सबका सहयोग करते हैं। और प्रवीण शुक्ल जी को जब हम सुनते हैं तो मंत्रमुग्ध होकर सुनते ही चले जाते हैं। बहुत कमाल का उनका अंदाज़ बयां है। आदरणीय राज कौशिक सर बहुआयामी व्यक्तित्व के स्वामी हैं, बहुत सारी, अ, प्रतिभाएं हैं इनके भीतर, अभी कुछ ही सामने आई हैं, धीरे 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 पता लग पा रहा है। और अभी अभी मुझे पता लगा दो चार दिन पहले कि कमाल के अभिनेता रहे हैं आदरणीय राज कौशिक सर। रवि जी, यादव रवि जी हैं मुंबई में, उन्होंने मुझे बताया जी। अच्छा, मेरा भी होना
और आप ये मत समझिएगा कि केवल अल्पना जी संचालिका हैं, वो आज कवित्री भी हैं, तो उनके लिए भी तालियां बजा दीजिए आप। अल्पना जी का भी स्वागत होगा। मैं आशा दीदी से और अतुल गर्ग जी से आग्रह करूंगा कि वो अल्पना जी का भी स्वागत करें इस काव्य समारोह में।
अभी मंच पर, अ, रुके रहें प्लीज। और अब मैं आग्रह करूंगी बबीता जी से पहले कि ashasharma मैम को जो है स्मृति चिन्ह देकर के उनका अभिनंदन और स्वागत करें। ashasharma जी का उत्साह देखते ही बनता है हर एक आयोजन में, बहुत खुश होकर के एकदम प्रसन्नचित्त, एकदम सभी का उत्साहवर्धन लगातार करती हैं आशा मैम। कमाल की शख्सियत हैं और स्नेहिल हैं। सबसे बड़ी बात है स्नेहिल, स्नेहिल होना और आत्मीयता होना ये दुर्लभ गुण है जो हर एक में नहीं पाया जाता। तो आशा जी में ये गुण जो है बखूबी है और वो सभी पर अपना स्नेह लुटाती हैं, सभी को बहुत प्यार से लेकर के चलती हैं। और आदरणीय अतुल सर, जिन्होंने इतनी तमाम व्यस्तताओं के बावजूद भी यहाँ के कार्यक्रम को इतनी प्रमुखता से शामिल रखा अपने भीतर, उनको भी ये स्मृति चिन्ह दे करके और ये पटका पहना करके उनका स्वागत और अभिनंदन जो है, उन्होंने पूरी यात्रा बताई कि कैसे कैसे इस आयोजन में आने तक का सफर उनका रहा था, बड़ी बेबाकी से और बड़ी ईमानदारी से। और पवन जी के लिए मैं चाहूंगी कि अतुल सत्येंद्र जी जो हैं और अतुल जी सहयोग करेंगे और सत्येंद्र जी जो हैं उन्हें स्मृति चिन्ह देंगे और पटका पहना करके उनका अभिनंदन करेंगे, उनका स्वागत करेंगे। पवन गुरु जी को हम अक्सर सुनते रहते हैं यूट्यूब चैनल पर भी, और उनका कहा हुआ अक्सर अक्षरशः सच होता है। कमाल के भविष्यवक्ता, कमाल के एस्ट्रोलॉजिस्ट, गणना उनकी कमाल की है, ग्रहों की गणना को लेकर के बात को कहना वो कमाल का हुनर है। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार आप सभी का। और।